कि हालो दोस्तों वेलकम टो एक्षिपकर हुआ major वाले है दोस्तों टर्टा के जो उएव आती है उसका मैक्स के वारे में दोस्तों टर्टा ने पहले तो आप इसका walkaround करने वाला है दोस्तों क्या प्राइज है इसका क्या माइलेज है और क्या कुछ वारंटी रहे देते हैं कंपणी सारी चीज़े इस वीडियो में कवर करने वाले तो वीडियो को एंड तक देखना वीडियो अच्छे लेगे लाइक करें चैनल को सब्सक्राइ है जो काफी एलेक्ट्रिक आपको फील कराती है कार जो है अल्रेडिक है दूर से पता चल जाता है तो यह दोस्तों इसका डिजाइन थोड़ा पास से मैं अगर आपको दिखाता हूं तो कुछ इस तैप से मिलता है फ्रंट इहां पर आपको जो है पियानो ब्लैक फिनिशिंग के साथ आपको यहाँ पर फ्रंट आपको मिल जाता है दोस्तों यह देख लीजिए नीचे आपको थोड़ा एरो टाइप में डिजाइन मिल जाता है बीच में टाटा का लोगो और यहाँ पर जो है साइड में आप देखेंगे तो एवी की ब्रैंडिंग की गई है और नीचे पर यहांप वल्त यहां पर आपको उता है आपको प्रता हेलोग वा DID तो यहांथ कि सखेंगे आपको प्रिचेक अापको एक साथ दोने फार्म turnback कर beetle मिल जाए अदो काूछ से ऐसरędन आपको सहिं किर आपको जो और स invit लाएक्ट है मिल जाता है तो कुछ इस टाइप से आपको जो इसका साइट प्रोफाल मिल जाता है दोस्तों डाइमेंशन की बात करूं तो यहां पर आपको जो है 493 mm इसके लंबा ही हो जाती है और चौड़ाई है जो तो इसकी वह 1811 mm इसकी चौड़ाई है और जो गाड़ी की उचाई है दोस्तों वह दोस्तों जो प्राइम और मैक्स का जो पहचा नहीं है यहां पर आपको पांच नट वाला आपको मिल जाता है यह इवी की यहां पर बैजिंग की गई है और यहां पर आपको एलेक्ट्रिक का जो है फील दाना के लिए बुलू एक्सेंट है पियानो ब्लैक फिनिशिंग मे मिल जाता है और देख सकते हैं और यहां पर बहुत ब्लैक आउट मिलता है दोस्तों यह मिल जाता है दोस्तों और दोस्तों यहां पर आपको जो है फ्यूल फिलर कैप मिलता है लेकिन दोस्तों यहां पर फ्यूल नहीं डालना है दोस्तों यहां पर चारजिंग पोर्ट है CCS2 पोर्ट कॉमन पोर्ट मिल जाता है दोस्तों यहां पर दोस्तों मैक्स में आपको यहां आप देख सकते इसका रियर सेम नेक्सोन का डिजाइनिंग है बस आपको यहां पर जो है ब्लू एक्सेंट देखने को मिल जाता है इलेक्ट्रिक फील कराने के लिए दोस्तों यह है दोस्तों इसका जो है रियर टेल लैम यह जो है आपको LED में मिल जाता है जो टेल लाइट हो दोस्तों और यहां पर यह जो टेक्नोलोजी यूज की गई है उसका नाम है जिप्ट्रॉन दोस्तों बाकि इसके बारे में अभी बताने वाला हूं पूरा और यहां पर आपको डिफॉकर ग्लास मिल जाता है वाइपर विद वाशर उपर आपको हाइब पांटु स्टॉप यही बांट फॉर सबसे उपर आपको शार्क्रीन है गारे मन नीचे बारे मेर व्ल सिर्गेश कोलरे की देखने को मिल मिल जाता है सामने और पीचे दुनों आपको इसकYour बूर बेट करने के लिए बटन करते इसको boot को open और अगर मैं इसका जो boot दिखाता हूँ आपको एक बार तो यहाँ पर आपको जो है इसका charging kit वगरा सारा सामन इसको boot के साथ ही मिलता है देखो यहाँ पर इसके अंदर रखा हुआ है दोस्तो जो है 3.3 kilowatt मतलब जो 15 amp वाला जो charging kit होता है तो आपको यहाँ पर मिल जाता है यहाँ पर जो है handle है दोस्तों बंद करने के लिए और अगर लीटर की बात करो तो यहाँ पर साड़े 300 लीटर का बूट इसपेस मिल जाता है दोस्तों अंदर लगेज लेंब भी लगा हुआ है देख सकते हैं और यहाँ पर भी आपको 12 वोल्ड का आपको पावर आउटलेट मिल जाता है दोस्तों चलते हैं दोस्तों अब इसके इंटिरियर में तो पहले आपको रियर इंटियर दिखाता हूं उसका दोरवाज उपन कर लेते तो इसका प्यानो ब्लैक फ्निचिंग में दिया गया है देख सकते हैं और यहाँ पर बॉठल होडर आपको देखने को मिल जाता है नीची स्पीकर ग्रिल और यह है दोस्तों इसका जो है रियर की सीटे आप देख सकते हैं एडजस्टिबल हेट्रस के साथ आपको मिलता है को बहुत बदी है और और धेसों एक है जो लिए रूम की बात करो तो यह को अच्छा हुआ है लाग इधने को मिल जाता है अब चलत unfair बिल्या ज़की है अब चलते दोस्तर के इंटियर में पहले दरवाज़ा ऊपन करतें। यहां पर देखेंगे यह इसका प्रण्ट डोर का इनर साइड। यहां पर भी आपको लेधर फिनिशिंग मिल जाता है। यह पे यह इस टाइब से टैकचर के साथ और चारोपार विंडो वान शट डाउन फीचे के साथ और नीचे आपको बाटल होल्डर वगरा अम्रेला होल्डर भी यहां पे मिल जाता है दोस्तों नीचे आपको सिड मिल यह a पर आपको जो है डेकने को मिल जाताँ है दोस्तों और यह जो है पुरा अजरे को अब अंदर बैट जाता है फिर आपको इंटेरियर दिखाते है जो सेम की तरह तो सेम कीज आपको मिलती नहीं की में दोस्तों अगर इस्टेरिंग की बात करो तो यहां पर आपको जो है फ्लैट बोटम इस्टेरिंग मिल जाता है यानि कि डीकट इस्टेरिंग मिलता है और आपको लेदर फिनिशिंग के साथ मिलता है दोस्तों और आपको यहां पर ब्लू थ्रेट से आपको स्टेचिंग क मिल जाता है और सड्स कने को से जैनल है पर टो है तो ये खंब है युप सकते हैं तो यह पर आपको जो है अबोगा-दिजिटल प्लस एनलोग इंहाओ आपको dialogue मिल जाता है जो Närफर सेलेटिम सेलेचो यहाँ और बात करें तो बात अलग सी यह दोस्तो इन शौड बताओं तो यह जो रीजनरेतीव ब्रेकिंग सिस्टम है आगर आप ब्रेक उten तो फिर वी आपको भाली जो वह चार्ज करता रहता है ठुर टो यह दोस्तो इसका जो है रजनरेतीव ब्रेकिंग सिस्टम यह दोॉस्त सिस्टम सिस्टम हर्मन कार्टन का बहुत ही बढ़िया साउंड क्वाल्टी के साथ है आता है दोस्तों और इसमें जो है आपको जो एयर प्यूरिफायर इन बिल्ड मिल जाता है दोस्तों और यह नेक्सों का ब्रेंडिंग नीचे आपको जो है एसी को कंट्रूर्स करने के लिए बटन को देखेंगे तो यहां पर नहीं चीज आपको देखने को मिलेगा दोस्तों जोइल गंट्रूर्न बोलते इसको तो यहां पर गेर के जगहां यहां पर दे दिया है यह आपको घुमाने वाला डायल तो इस से आपको गाड़ी और रिगर्स करना है पारकिंग करना सारी और यहां पर आपको जो है वारलेस चारजिंग का आपका ओप्शन देखने को मिल जाता है दोस्तों और यह जो है यहां पर एक इस पेस दिया है यहां पर पैंस बगर आप रख सकते हैं क्या है अरी तिरी कुछ नहीं है दोस्तों यह वैसे रखा हुआ था यहां पर पैंस ग्लब बॉक्स की बात करों तो यहां पर देख सकते हैं बहुत ही बड़िया ग्लब बॉक्स आपको दिखने मिल जाता है तो सेक्षिन में उपर यह नीचे भी अंदर लाइटे भी है और जो है ग्लास वगरा रखने के लिए इस पेस दिया गया यहां पर यह ता दोस्तों डै लैंप होगे जो की LED में आता है पूरा यह दोस्तों इसका संरूफ तो यह है इसका संरूफ आप देख सकते हैं बहुत बढ़ी है चीजह आपको घूमने के लिए अगर जाते हैं कहीं पर पहाड़ों में तो संरूफ से एक अलागी फील आता है छोटा है अलागी लेकिन फि लेकिन जब इसको बंद करते हैं तो यह वाला जो है सेक्शन आपको साथ में आ जाता है दोस्तों यह इतना ही जाता है पीछे और यहां पे संवाइजर देखेंगे तो यहां पर आपको पैसेंजर साड़ में वैनिटी मिरर मिल जाता है और इधर के जो संवाइजर है ड्रा करती है और यहां पूसलेंड़ को आपको प्लावर । यह दोस्तों यह कार जो काफी ज्यादा है बहुत बढ़िया आपको माइलेज मिल जाता है एक बार फुल चार्ज करने पर और अगर इसका जो चार्जिंग का जो है प्राइज है लगबग लगबग 50,000 के असपास में महेंगी पड़ती है तो वह अगर लेते हैं तो कम से कम साड़े 6 गंटे के अंदर यह आपको 0-100% चार्ज करके दे देती है और इसका जो कॉमन जो पॉर्ट आता है डीसी फास चार्जिंग तो अगर उससे चार्ज कर और अलग-अलग स्टेट की साफ से अलग-अलग पड़ता है अगर आप पर्चेस करना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में डिलर्शिप का कॉंटेक्ट डिटेल बगरा दे दूंग वहां से आप कर सकते हैं और एक चीज़ इसमें बताना मैं रहे गया अगर इसकी जो क वारंटी आपको दे रहे कंपनी टाटा जो आने वाले समय के लिए यही भविश्य है वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद